नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Pass Ki Class में। आज हम चर्चा करने वाले हैं Crassula प्लांट के बारे में। तो यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं हम इस प्लांट की ओर। देखिए किस तरह से इसकी पत्तियाँ बहुत ही नाजुक नाजुक मुलायम है, हरे कलर की हैं, देखने में कितनी ही खूबसूरत है ये। ये Crassula प्लांट बहुत ही lucky plant होता है। इसकी पत्तियाँ बहुत ही नाजुक नाजुक मुलायम होती हैं। ये पेयर में होती हैं, स्टेप बाय स्टेप आप इसे देख सकते हैं। एक निश्चित अंतराल के बाद ये आप आपस में हाथ, जिस तरह से हम हाथ जोड़ते हैं उसी तरह से ये बिल्कुल एक निश्चित डिस्टेंस में होती हैं। ये पत्तियाँ बहुत ही प्यारी लग रही हैं। ये पौधा मैंने चार महीने पहले ख़रीदा हुआ था। ये एक फैलावदार पौधा है। इसकी हाइट कम होती है। देखिए आप, इसकी हाइट कम है, इसका फैलाव ज़्यादा है। इसमें नई नई कोमल कोमल इसमें नई नई शाखाएँ हो रही हैं। आप इसमें घर में इसको ज़रूर रखिए। इस पौधे को एक काफ़ी सारे नाम हैं, जैसे बहुत से लोग इसे money tree के नाम से भी जानते हैं, ओवाटा या जेड ट्री या lucky plant के नाम से भी जानते हैं। lucky plant इसलिए है क्योंकि यह सारे काम बनाता है, आपके सारे मनोरथ पूरा करता है, आपके जो भी मेहनत की जो गाड़ी कमाई है उसको बर्बाद नहीं होने देता है। इसको रखने से आपके कई तरह के काम बनते हैं। यह बहुत ही शुभ और मंगलकारी होता है। इसकी पत्तियाँ हरी होती हैं तो हरे होने की वजह से यह जो बुध ग्रह है वो भी हरा होता है, तो ये उसका प्रतिनिधित्व करता है। इसकी पत्तियाँ नरम मुलायम छोटी छोटी मोटी मखमली गद्देदार होती हैं, जो कि देखिए आप देख सकते हैं कितनी प्यारी प्यारी इसकी नई नई पत्तियाँ हैं। तो ये हरी पत्तियाँ होती हैं, मोटी होती हैं, तो क्योंकि यह एक तरह का जलीय पौधा होता है। जलीय पौधा होने की वजह से यह चंद्रमा का सूचक होता है। और जब भी हम इसे घर में स्थापित करें तो हम शुक्ल पक्ष में ही लगाएं, क्योंकि शुक्ल पक्ष ही बहुत ही मंगलकारी पक्ष होता है इस प्लांट को घर में स्थापित करने के लिए। आप इसे चाहें तो क्यारी में भी लगा सकते हैं और चाहें तो आप इसे गमले में भी लगा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का आप ध्यान रखिए कि जब भी आप इसे घर में लगाएं तो आप घर के दाहिने तरफ लगाएं, यानी आप इसे जब भी आप घर में प्रवेश करें तो यह घर की बाईं तरफ होना चाहिए। और आप जब भी घर से बाहर निकलें तो आप घर में अंदर हों और आप बाहर तरफ निकल रहे हों तो यह दाहिने तरफ होना चाहिए। इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। देखिए इसका डंठल कितना मोटा हो चुका है। यह चार महीने पहले मैंने लगाया हुआ था और अब तो यह बहुत अच्छे से सुंदर हो गया है। चारों तरफ से डालियाँ इसने नई नई निकाली हुई हैं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है यह प्लांट। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप कोई सा भी पौधा, कोई सा भी प्लांट आप अपने घर में लगा लीजिए, यदि आप ठीक तरह से मेहनत नहीं करेंगे, आप ठीक तरह से आप अपने कारोबार को नहीं बढ़ाएंगे, ठीक तरह से आप कोई भी काम नहीं करेंगे ऐसा जिसमें कि पैसा आए, तो आप बिना मेहनत के कोई भी प्लांट रख लीजिए, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। बहुत से लोग ये कहते हैं कि अरे कुछ नहीं होता है Crassula प्लांट को लगाने से। नहीं होता है, क्यों नहीं होता है? आप उसको सही दिशा में लगाइए, सही दशा में लगाइए। आप सही उसको दशा में लगाएंगे, दिशा में लगाएंगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर करेगा।
तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए कि आपको कब लगाना है और कैसे लगाना है। और चूँकि जब हम घर में तुलसी लगाते हैं तो हम इसकी पवित्रता का विशेष ध्यान रखते हैं। तो उसी तरह से हमें Crassula प्लांट की पवित्रता का और इसकी स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना है। घर में जिस तरह से हम मेहनत करते हैं और तुलसी की पेड़ की पौधा लगाते हैं, उसकी पूजा करते हैं, उसकी श्रद्धा भाव करते हैं, उसकी स्वच्छता पवित्रता का विशेष ध्यान रखते हैं, उसी तरह से ये भी एक lucky plant है, money plant है, इसकी स्वच्छता का भी हमें विशेष ध्यान रखना है। जिस तरह से ये हरा भरा और फलता फूलता है, उसी तरह से हमारी तरक्की बरकत भी फलती फूलती है। ऐसा कहा जाता है कि जिस तरह से इसका फैलाव जितना ज़्यादा होता है, हमारी तरक्की उतनी ही ज़्यादा फैलती जाती है, हमारा यश कीर्ति वैसे ही ज़्यादा बढ़ती फैलती है। तो इस चीज़ को आप हमेशा नोटिस करिए कि पहले आप मेहनत ध्यान में रखिए, फिर उसके बाद प्लांट ध्यान में रखिए। प्लांट लगाना आपके लिए लकी साबित होता है, लेकिन यदि बिना मेहनत के कोई प्लांट लगाने से बड़ा आदमी नहीं बन सकता। यदि ऐसा होता तो संसार में सभी व्यक्ति Crassula प्लांट या अन्य जो भी money plant है वो लगाते और बिना मेहनत के घर बैठे बड़े आदमी बन जाते। चूँकि ऐसा नहीं है, यह एक तरह का अपवाद है। सिर्फ यह मेहनत के बाद ही काम करता है, बिना मेहनत के कोई भी प्लांट Crassula क्या कोई भी प्लांट काम नहीं करेगा। आप जब जब भी घर में लगाएं तो बहुत सावधानी से लगाएं और यह घर की नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करता है, इसीलिए इसे घर के दाहिने द्वार पर, द्वार के दाहिने तरफ लगाते हैं, रखते हैं, तो ये नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करता है और इसे सकारात्मक ऊर्जा में बदलता है। यह ज़्यादा तेज़ धूप में झुलसने वाला पौधा होता है। जब भी हम इसे तेज़ धूप में रखेंगे या फिर ठंडी या गर्मियों में इसको हिसाब से हमें रखना पड़ता है। इसकी देख रेख सामान्य होती है, लेकिन फिर भी हमें इसका ध्यान रखना पड़ता है। ज़्यादा धूप में यह पौधा झुलस सकता है और हल्की धूप में यह इसकी जो किनारे होती हैं पत्तियों के, ये कोमल कोमल से ये किनारे होते हैं, तो यह हल्की धूप में ये पौधे के जो किनारे गुलाबी रंग के हो जाते हैं। तो ये गुलाबी रंग के होने की वजह से ये नहीं कि ये पौधा ख़राब हो चुका है या ये नकली पौधा है, ये इसकी एक छटा होती है, एक कला होती है जो है मौसम के अनुसार ये बदलते रहता है। यदि आप दो चार दिन के लिए कहीं बाहर भी जाते हैं तो इस पौधे में बार बार पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, यह आराम से यह पौधा दो चार दिन तक टिका रह सकता है। तो आप इस पौधे को लगाइए, ज़रूर लगाइए। यह फलदायी होता है, शुभदायी होता है, मंगलकारी होता है, लेकिन आप इसे विशेष ध्यान रखिए और मेहनत का और पहले ध्यान रखिए। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.